हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे character sketch के ऊपर। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि character sketch होता क्या है और उसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि किसी भी पर्सन का एक अच्छा सा character sketch को कैसे लिखा जाता है, उसमें किन किन बातों को हमको ध्यान रखना है और किन किन बातों को उसमें इंक्लूड करना है, इसके बारे में भी बताया जाएगा। तो देखिए, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आपको character sketch से रिलेटेड सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और आपको किसी भी पर्सन का character sketch कैसे लिखा जाता है इसके बारे में भी पता चल जाएगा। तो देखिए, आप भारत की किसी भी alluniversity से ऑनर्स कर रहे होंगे या फिर englishliterature पढ़ रहे होंगे तो आपको कंफर्म ही character sketch को पूछा जाता होगा, चाहे वो पाँच मार्क्स का पूछा जाता है चाहे वो बीस मार्क का। अगर आप alluniversity से इंग्लिश का ऑनर्स कर रहे होंगे और आपको पता होगा पार्ट टू में सिक्सटी एट मार्क्स का, पेपर थ्री में सिक्सटी एट मार्क्स का आपका character sketch पूछा जाता है, सेवेंटीन सेवेंटीन मार्क्स का आपका फोर क्वेश्चन, ठीक है। तो सिक्सटी एट मार्क्स का क्वेश्चन ये पूछा जाता है, मतलब कि कितना इंपॉर्टेंट आपको पता चल ही गया होगा। तो चलिए आप character sketch के बारे में डिटेल डिस्कस करते हैं कि ये होता क्या है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि character sketch होता क्या है। A character sketch is a brief और फुल डिस्क्रिप्शन ऑफ अ पर्सन, मतलब किसी भी पर्सन का ये क्या है, एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन या फिर ब्रीफ डिस्क्रिप्शन या फिर फुल डिस्क्रिप्शन है। अब ब्रीफ और फुल का यूज़ कब किया जाएगा, तो देखिए, जब भी किसी पर्सन का हम character sketch लिखेंगे और उसका मार्क्स अगर हमको कम में पूछा गया है, जैसे कि पाँच मार्क्स में पूछा गया, सात मार्क्स से पूछा गया है, तो उस पर्सन का हम ब्रीफ इंट्रोडक्शन देंगे और ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लिखेंगे उसमें, ठीक है। लेकिन अगर वही क्वेश्चन अगर हमारा आता है कि light write a character sketch on this person, तो देखिए वहाँ पे जो पूछा जाएगा, अगर मान लीजिए सेवनटीन मार्क्स का पूछा गया है या फिर ट्वेंटी मार्क्स का, तो आपको उसके बारे में फुल डिस्क्रिप्शन लिखना है, ठीक है। उसमें शॉर्ट में लिख के नहीं आना है, उसमें आपको उसके बारे में डिटेल में लिखना है और उसमें किन किन पॉइंट को लिखना है, तो इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि character sketch क्या होता है। तो एक जो character sketch जो होता है वो किसी भी पर्सन का फुल डिस्क्रिप्शन भी हो सकता है और ब्रीफ डिस्क्रिप्शन भी हो सकता है, मतलब कि ओवरऑल भी हम बता सकते हैं उसके बारे में कंक्लूड करते करके, या फिर उसके बारे में हम लाइन बाय लाइन अच्छे से उसके बारे में हम डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। तो ये समझ गए होंगे कि डिस्क्रिप्शन क्या होता है, यहाँ पे character sketch क्या है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि character sketch को लिखा कैसे जाए। तो देखिए, सबसे पहला यहाँ पे आता है character sketch का सबसे बड़ा point, get good and complete knowledge about the character. मतलब जिस भी कैरेक्टर का हम character sketch लिख रहे हैं उसके बारे में हमको कंप्लीट पता होना चाहिए कि वो कैरेक्टर कैसा है, वो कौन कैरेक्टर है, हम किसके बारे में लिख रहे हैं, ये हमको कम से कम अच्छे से पता होना चाहिए। जैसे कि हम कोई नॉवेल पढ़े हैं या फिर कोई प्ले पढ़े हैं, कोई ड्रामा पढ़े हैं, तो उसमें जो कैरेक्टर के बारे में हमको बताया गया है, जो हम समझे हैं, तो उसमें उसके बारे में हमको पता होना चाहिए कि वो कौन है, वो किंग है या क्वीन है, ये कौन है, वो प्रोटोगनिस्ट है किसी नॉवेल का या फिर ड्रामा का, ये सब हमको नॉलेज होना ही चाहिए कम से कम। दूसरा पॉइंट इसमें क्या है, तो देखिए एनालाइज द पर्सन क्वालिटीज़। अब हमको एनालाइज करना है किस पर्सन को, जिस पर्सन के बारे में हमको कैरेक्टर, character sketch लिखना है उसके बारे में हमको फुल नॉलेज होना चाहिए। उसको हमको एनालाइज करना आना चाहिए कि वो पर्सन इसमें जो काम किया वो अच्छा काम किया है या फिर यहाँ पे हीरोइक क्वालिटी है या फिर विलेनियस क्वालिटी है, तो ये सब हमको समझना होगा। वो, इसके अलावा उसका रोल क्या है इस नॉवेल में या फिर इस ड्रामा या फिर इस प्ले में, तो ये हमको समझना होगा। तीसरा पॉइंट इसमें आपको यह ध्यान रखना है कि note down the main points. अब देखिए, किसी भी character sketch को लिखने से पहले हमको उसको पॉइंट्स को डिस्क्राइब करना होता है, मतलब कि उसके कौन-कौन पॉइंट हमको इसमें डालने हैं उसके बारे में पता चलना है। जैसे कि हम सबसे पहले किसी भी पर्सन का हम इंट्रोडक्शन पार्ट लिखते हैं तो इंट्रोडक्शन लिखेंगे, उसके बारे में वहाँ पे हीरोइक क्वालिटी है तो ये भी पॉइंट हमको दिमाग में आना चाहिए कि दूसरा पॉइंट जो हम बनाएंगे वहाँ पे हीरोइक पॉइंट बनाएंगे, या फिर विलेनियस क्वालिटी है तो वहाँ पे लिखेंगे कि विलेनियस क्वालिटी। तो कौन-कौन से पॉइंट हमको लिखने हैं, जैसे बिहेवियर के बारे में बताना है या फिर उसमें हमको मोटिवेशन के बारे में बताना है, तो किस किस बारे में बताना है, ये तीनों चीज़ आपको क्लियर होना चाहिए। सबसे पहला क्या है कि किसी भी पर्सन का character sketch लिखने से पहले आपको उसके बारे में गेट गुड नॉलेज, मतलब गेट गुड या फिर कंप्लीट नॉलेज आपको होना चाहिए। आपको उस कहानी का पूरा का पूरा समरी आपको पता होना चाहिए, तब आप किसी भी पर्सन का character sketch लिख सकते हैं। उसके बाद क्या है, एनालाइज द पर्सन क्वालिटीज़, उस पर्सन को एनालाइज कीजिए कि उसका जो रोल है इस पोएम में या फिर इस कहानी में या फिर इस प्ले में या फिर इस ड्रामा या नॉवेल में, उसका जो है वो क्वालिटी जो है उस पर्सन का, उसको एनालाइज कीजिए कि वो उसका क्वालिटी क्या है, उसका जो है इसमें रोल क्या है, ये पता होनी चाहिए। उसके बाद अपने दिमाग में उसका पॉइंट डिस्क्राइब कीजिए कि उसका कौन कौन सा पॉइंट इसमें बन सकता है। अब देखिए इसको लिखने कैसे है, तो चलिए आप बात करते हैं उसके बारे में। किसी भी पर्सन का character sketch लिखेगा तो कुछ बातों को आपको इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे क्या है, तो देखिए किसी भी पर्सन का हमको character sketch लिखना है तो सबसे पहला हमको पॉइंट क्या देना है, सबसे पहला पॉइंट वहाँ पे देना है इंट्रोडक्शन का पॉइंट। अब इंट्रोडक्शन के पॉइंट में उस जो वहाँ पे जिसके बारे में आप character sketch लिख रहे हैं वो एक हीरो है या फिर हीरोइन है या फिर माइनर कैरेक्टर है या फिर वो लीड कैरेक्टर है या फिर उस ड्रामा का या फिर उस प्ले का वो प्रोटोगनिस्ट है, प्रोटोगनिस्ट का मतलब हीरो है उसका या नहीं है, तो इस सब के बारे में हमको डिस्क्राइब करना होगा, ठीक है, कि वो प्रोटोगनिस्ट है, हीरोइन है, हीरोइन नहीं है, वो कौन है, उसके बारे में हमको ब्रीफ नॉलेज कम से कम होना चाहिए, जो कि हम कहाँ डालेंगे इंट्रोडक्शन के पार्ट में। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या है कि हमको उसका प्रोफेशन का पता रहना चाहिए कि मतलब वो जो पर्सन है वो क्या है, वो किंग है या फिर क्वीन है या फिर वो लवर है किसी का या फिर वो टीचर है, तो ये आपको उसका प्रोफेशन पता होना चाहिए, ठीक है, कि वो क्या है, उस जो वो जो नॉवेल है या फिर वो जो प्ले है उसमें वो है कौन, ठीक है। अब उसके बारे में बता दें तो देखिए यहाँ पे रिलेशन की बात की जाए तो वो जो पर्सन जिसके बारे में आप character sketch लिख रहे हैं वो किसी का बेटा है या फिर वो किसी की बेटी है। जैसे कि आप the Eve of Saint Agnes part one में पढ़ेंगे तो वहाँ पे क्या है, एंजिला का वहाँ पे जो मेडलिन के बारे में आप लिखेंगे तो वो किसकी डॉटर है, तो वो बैरन की डॉटर है, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावे यहाँ पे सन की बात हो जाती है, वो किसका रिलेशन उसका क्या है, तो उसका रिलेशन भी आपको कम से कम पता होना चाहिए ताकि आप वहाँ पे पॉइंट बना के लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जितने भी पॉइंट मैं लिखा रहा हूँ ये आपको किसी भी नॉवेल का, किसी भी मतलब नॉवेल या फिर किसी भी प्ले या फिर किसी भी ड्रामा में आपको किसी भी स्टोरी में इस character sketch में या आप ये सब इंक्लूड कर सकते हैं, कि ठीक है। अब देखिए अब जिसका कैरेक्टर लिख रहे हैं तो आपको उसका बिहेवियर भी पता होना चाहिए कि वो एंग्री टाइप का है या फिर इमोशनल का टाइप का है या फिर वो काइंड है या दयालु है या नहीं है, वो इमोशनल है या फिर वो ज़्यादा गुस्सैल है, एंग्री मैन है या फिर वो कन्फ्यूज़न वाला पर्सन है कि उसको बार बार कन्फ्यूज़न ही होता है। तो उसका आपको बिहेवियर के बारे में भी नॉलेज होना चाहिए कि वो कैसा इंसान था, इस पर, इस प्रॉपर ये जो स्टोरी है इसमें वो कैसा था, ठीक है। तो इसके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। अब उसके फिजिकल अपीयरेंस की बात की जाए तो देखिए, जैसे कि आप लोग अभी को, मैं अभी आपको ट्वेल्थ नाइट पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो ट्वेल्थ नाइट में वहाँ पे ओलिविया है, वोइला है, तो वो काफ़ी ब्यूटीफुल है, तो उसके फिजिकल अपीयरेंस को आपको पता होना चाहिए कि वो कैसी है। इसके अलावा अगर the eve of Saint Agnes पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि वहाँ पे एंजिला जो थी वो फिजिकली हैंडीकेप थी। तो आपको सारे के सारे कैरेक्टर जिसके बारे में भी आप लिख रहे होंगे ना, तो आपको पता होना चाहिए कि वो कैसा है, ठीक है। जैसे कि वहाँ पे एंजिला जो पालसी स्ट्राइगन थी तो वो फिजिकली हैंडीकेप थी, तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा वोइला, और ये क्या है, वोइला हो गया ट्वेल्थ नाइट की, ओलिविया हो गई, तो वो काफ़ी सुंदर है, तो आपको उस पर भी आप क्या कर सकते हो, उसकी खूबसूरती की तारीफ़ कर सकते हैं एक पॉइंट बना के, ठीक है। तो ये character sketch है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, हाईलाइटेड क्वालिटी। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी में से एक है character sketch की, क्योंकि ये वहाँ पे देखा ही जाएगा। जैसे आप किसी भी पर्सन का कुछ ना कुछ हाईलाइटेड क्वालिटी होती है या फिर वहाँ पे यूनिक फीचर होगा ही किसी भी स्टोरी में। किसी भी स्टोरी में जिस पर्सन के बारे में आप character sketch, character sketch लिख रहे हैं उसके बारे में कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होगा जो कि सबसे उसको यूनिक दिखाता है, सबसे उसको इस प्ले का इंपॉर्टेंट दिखाता है, इंपॉर्टेंस दिखाता है उसका, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट क्यों है इस प्ले के लिए, तो वो दिखाता है, दिखाता है। तो इसको आपको क्या करना है, कन्फर्म उसमें आपको इंक्लूड करना ही है, ठीक है। अब इसके बारे में बात की जाए तो डिज़ायर और मोटिवेशन की बात की जाए तो यहाँ पे डिज़ायर और मोटिवेशन मतलब जैसे कि यहाँ पे डिज़ायर की बात की जाए, वो क्या पाना चाहता रहता है, वो जो प्ले है या फिर ड्रामा जिसको आप पढ़ रहे हैं, जिस स्टोरी को आप पढ़े हैं, उसका उसका डिज़ायर क्या है, वो किसको पाना चाहता है, उसका मोटिवेशन क्या है, उसका मोटिव क्या है, तो इसके बात को भी आपको समझना होगा। जैसे कि यहाँ पे ट्वेल्थ नाइट आपको पढ़ा रहा हूँ अभी, तो आपको पता होगा कि वहाँ पे जो है ड्यूक ऑर्सिनो किसको पाना चाहता है, उसका डिज़ायर क्या है, तो वो ओलिविया को पाना चाहता रहता है, ठीक है। तो उसका डिज़ायर भी वही है, उसका मोटिवेशन भी वही है, उसको हर हालत में उसको वहाँ पे पाना चाहता रहता है। तो आपको क्या होगा, आपको उसको इंक्लूड करना होगा। अगर आप मैकबेथ पढ़े होंगे तो मैकबेथ में क्या है कि उसका मोटिवेशन क्या होता है, तो उसको गद्दी का हासिल करना रहता है, तो ऐसा कुछ रहता है, ठीक है। तो आपको सबके बारे में पता होना चाहिए कि आपको उसका मोटिवेशन क्या है, डिज़ायर क्या है, तो आपको इसको भी इंक्लूड करना है। अब उसके बाद बारे में बात की जाए तो अब लास्ट वाला आप क्या करना है कि ये सारे पॉइंट डालने के बाद आपको क्या करना होगा, तो आपको इंक्लूड करना है क्या कि वहाँ पे कंक्लूजन भी करना है। जैसे कि वहाँ पे आपको सेक्रीफाइस का कंक्लूजन, मतलब वो जो पर्सन है वो सेक्रीफाइस कितना किया उस प्ले में, इसको इंक्लूड कर सकते हैं, या उसकी पर्सनालिटी कैसी रही इस पूरे के पूरे नॉवेल में, या फिर वहाँ पे नॉवेल की बात की जाए या फिर यहाँ पे ड्रामा की बात की जाए, स्टोरी की बात की जाए, तो ये इस पूरे के पूरे स्टोरी में वो जो कैसा पर्सनालिटी रहा उसके बारे में आप कर सकते हैं। अब इसे जो पूरा का पूरा यहाँ पे जिसके बारे में आप पढ़े हैं, जैसे कि ट्वेल्थ नाइट के बारे में आप पढ़े तो उसकी एंडिंग कैसे हुई, तो उसको भी आप कंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है।
तो आपको क्या करना है, character sketch में ये सारे के सारे आपको इंक्लूड करने हैं। अब देखिए, हो सकता है कि यहाँ पे इंट्रोडक्शन पार्ट के साथ ही आपको उसका प्रोफेशन पार्ट भी आप उसमें ऐड कर दे, रिलेशन वाली भी पार्ट भी ऐड कर दे, तो हो सकता है कि इस सारे को ऐड करके आप एक ही पॉइंट बना दे। अब उसके बाद दूसरा पॉइंट बनाइए, तो दूसरा पॉइंट बनाइएगा तो फिजिकल अपीयरेंस को बना दीजिए। तो मान लीजिए फिजिकल अपीयरेंस को और इंट्रोडक्शन पार्ट को एक करके बना दिए, तो ऐसा भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि सबके लिए अलग ही अलग ही बनाना है। अब देखिए, अगर आपका जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो सेवेंटीन मार्क्स का पूछा जाएगा, जैसा कि alluniversity में पूछा जाता है, तो आप उसमें कम से कम सात से आठ पॉइंट बनाइए, ताकि आपका कम से कम तीन से चार पेज या फिर कम से कम पाँच पेज में जाए उसका आंसर, ठीक है, क्योंकि लॉन्ग आंसर होने वाला है ये सब, तो आपको ऐसे बनाना है। लेकिन अगर आप मान लीजिए किसी और यूनिवर्सिटी में पाँच मार्क्स का पूछा जाता है, सात मार्क्स का पूछा जाता है, तो उसके बारे में ज़्यादा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस इंट्रोडक्शन पार्ट लिखिए, उसके बारे में बिहेवियर और रिलेशनशिप सब के बारे में कंक्लूड कर दीजिए, उसके बाद हाईलाइटेड क्वालिटी को इंक्लूड कर दीजिए और कंक्लूजन कर दीजिए, तो आपका character sketch तैयार हो जाएगा पाँच मार्क्स के लिए। लेकिन अगर आपका क्वेश्चन पूछा जाता है सेवेंटीन मार्क्स का, एटीन मार्क्स का, ट्वेंटी मार्क्स का, तो आपको कम से कम सात से आठ पॉइंट बनाने हैं और अच्छे से उसको डिफाइन करना है, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे एक और सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड की। तो देखिए, मस्ट भी आपको क्या होना चाहिए, रिमेंबर होना चाहिए, कंफर्म रिमेंबर होना चाहिए। किसी भी character sketch को लिखते वक्त हमेशा आपको ये ध्यान होना चाहिए। सबसे पहला क्या है कि उसके बैड क्वालिटी को या फिर विलेनियस क्वालिटी को। जैसे कि यहाँ पे मैकबेथ आप पढ़े होंगे तो वहाँ पे कैसा है, पहले वो हीरोइक की तरह, हीरो की तरह रोल उसमें दिखाया जाता है, फिर वो एक तरह से उसको विलेनियस क्वालिटी की, विलेनियस क्वालिटी को भी उसमें दिखाया जाता है कि वो एक विलन वाला भी काम करता है। तो मैकबेथ में ऐसा होता है, तो विलेनियस क्वालिटी भी उसमें इंक्लूड करना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे किसी की, किसी भी पर्सन का जब अच्छा क्वालिटी होता है तो उसका बैड क्वालिटी भी होता है। जैसे कि यहाँ पे ट्वेल्थ नाइट पढ़ा रहा हूँ तो उसमें क्या है कि ड्यूक अर्सिनो अच्छा भी है, उसके साथ साथ वो बुरा भी है, मतलब उसका कुछ क्वालिटी जो ख़राब भी है, ठीक है, तो उसके बैड क्वालिटी को इंक्लूड करना है और ये मस्ट भी होना चाहिए, इसको इंक्लूड करना ही है। अगर उसमें है, आप जानते हैं उसके बैड क्वालिटी को, तो आपको इंक्लूड करना ही है। उसके बाद आपको वर्ड लिमिट का भी ध्यान रखना है। जैसे कि आपको मान लीजिए कि अगर सेवेंटीन मार्क्स का पूछा जाता है तो आपको लगभग क्या होना चाहिए कि आधे आधे पेज का हर स्लाइड में आपको कम से कम होना ही चाहिए, ठीक है। कम से कम आधे पेज लिखिए इंट्रोडक्शन पार्ट में, फिर दूसरे पार्ट में, फिर तीसरे पार्ट में, तो ऐसे कम से कम सात आठ पॉइंट बनाइए, उसका सारे के सारे आपको लिखने हैं वर्ड लिमिट में। अब कहीं पे मान लीजिए फाइव मार्क्स का ही पूछा जाता है यहाँ पे character sketch, तो आपको क्या करना है वहाँ पे कि वर्ड लिमिट का ध्यान रखना होगा। वहाँ पे दो सौ शब्द में लिखा गया तो दो शब्द, दो सौ शब्द में आपको कंक्लूड करके सारा कुछ लिख देना है। तो वर्ड क्वालिटी, वर्ड लिमिट को भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद बात की जाए तो देखिए वहाँ पे वॉज करके आप मत ही लिखिएगा, क्योंकि वॉज में थोड़ा सही नहीं लगता है character sketch, हमेशा प्रेजेंट में उसको लिखिएगा, वहाँ पे पास्ट का वहाँ पे इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है। जैसे किसी के बारे में आप पढ़े, अब वहाँ पे हमेशा वॉज का यूज़ मत कीजिएगा, हमेशा वॉज वॉज वॉज, ये थोड़ा सा अजीब लगता है या फिर ठीक नहीं लगता है। तो वहाँ पे हमेशा क्या कीजिएगा, इसका प्रयोग कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा किसी भी character sketch में। अब चौथा पॉइंट क्या है, तो इन्वर्टेड कॉमा का आपको इस्तेमाल करना है। जैसे कि किसी भी कैरेक्टर को वहाँ पे लिखते हैं तो उसको अच्छे से इन्वर्टेड कॉमा में उसको इन्वर्टेड कॉमा से वहाँ पे क्या कीजिए, बंद कीजिए। इसके अलावा वहाँ पे जो भी इंपॉर्टेंट है या भी कुछ इंपॉर्टेंट लाइन आता है या फिर उसी प्ले को पढ़ते हैं और वहाँ पे कोई दो तीन लाइन आपको याद है और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो उसको आप इन्वर्टेड कॉमा में लिख के वहाँ पे क्या कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, ताकि वहाँ पे डायरेक्टली पता चले कि हाँ यहाँ पे ये जो पर्सन है, ये जो लड़का जो लिखा है वो काफ़ी अच्छी तरीके से लिखा है। अब देखिए, याद रखिए कि किसी भी character sketch को आपको पॉइंट टेबल फॉर्म में लिखना है, मतलब पॉइंट के फॉर्म में, ना कि उसको एक पैराग्राफ के फॉर्म में लिखना है। जैसे कि कुछ होते क्या है कि बहुत सारे लोग वहाँ पे सात से आठ पेज लिखना है उनको, मान लीजिए पाँच से छः पेज लिखना है character sketch को, अगर डिटेल वाला है character sketch अगर सेवेंटीन से ट्वेंटी मार्क्स का पूछा जाता है तो तो वहाँ पे देखिए वो पॉइंट में नहीं लिखेगा, वो क्या करता है, लाइन से शुरू किया और डायरेक्ट वहाँ पे तीन चार पेज लिख देता है। अब बताइए वो जो एग्जामिनर होते हैं क्या वो लाइन से पढ़ेगा आपका किसी भी चीज़ को? तो नहीं ना पढ़ेगा। तो हो सकता है कि आपकी राइटिंग नहीं अच्छा, राइटिंग आपका अच्छा ना हो तो डायरेक्टली वो देख लेगा कि ना यहाँ तो कुछ गड़बड़ लग रहा है, तो वो वहाँ पर उतना अच्छे से मार्क्स नहीं देगा। लेकिन अगर पॉइंट के फॉर्म में देखते हैं और पॉइंट आपका डायरेक्टली विजिबल होता है अच्छे तरीके से, तो वो पॉइंट से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो पर्सन है, ये जो लड़का है, अच्छे से पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, ताकि वहाँ पे पॉइंट से ही आपका समझ में आ जाएगा ना। जैसे किसी का पॉइंट आप लिखे उसी से रिलेटेड, तो वहाँ पे समझ में आ जाएगा पॉइंट से देख के ही कि वहाँ पे वो जो स्टूडेंट है वो अच्छे से पढ़ा है कि नहीं। तो हमेशा याद रखिए कि ये सब जो character sketch है उसको हमेशा पॉइंट के फॉर्म में लिखना है। पॉइंट के फॉर्म में कैसे, तो यहाँ पे जैसे पॉइंट है ना, इंट्रोडक्शन पॉइंट है, profession, relation, behaviour, physical appearance, highlighted quality, desire, conclusion, तो ये ऐसे करके पॉइंट हमको बनाने हैं। इसके अलावा यहाँ पे इस पॉइंट को नहीं बनाना है, तो आपको जिस भी जिस भी प्ले को पढ़ते हैं, जिस भी ड्रामा को पढ़ते हैं, जिस भी नॉवेल को पढ़ते हैं, तो आपको देखिए कि वहाँ पे कौन सा पॉइंट बन रहा है, उसमें किस चीज़ के बारे में बात की जाई गई है, तो वहाँ पे उसमें आप क्या करते हैं, मिडिल पार्ट में आप उसको इंक्लूड कर दीजिए कर दीजिए। जैसे कि इंट्रोडक्शन पार्ट हमेशा लिखना ही है और कंक्लूजन आपको लिखना ही है, ये पॉइंट में आपको छेड़छाड़ नहीं करने हैं। बस यहाँ पे बीच वाली जो है ना, यहाँ पे आपको करनी है यूनिक फीचर तो लिखना ही है अगर हो जाए तो, और नहीं होगा तो यहाँ पे एक पॉइंट बनाना है जो आपको वहाँ पे सूटेबल लगे। तो ऐसे करके किसी भी पर्सन का आपको अच्छे से character sketch लिख सकते हैं। अब देखिए character sketch अगर इस तरीके से लिखे तो आपको कंफर्म है कि आपका मार्क्स नहीं कटेगा। I think आपको अच्छे से सारा बात समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं इसी के साथ एक और इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ कल ही, और जो जिसमें मैं आपको बताऊंगा ट्वेल्थ नाइट की कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर का character sketch, जिससे आपको और क्लियर हो जाएगा कि character sketch लिखते कैसे हैं। तो तब तक के लिए मस्त रहे, व्यस्त रहे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।